हाय दोस्तों, ये Excel Basics का पार्ट टू है। इस वीडियो को देखने के बाद हम जानेंगे क्विक एक्सेस टूल बार के बारे में, टैब्स के बारे में, रिबन के बारे में, नेम बॉक्स क्या होता है, फॉर्मूला बार क्या होता है, शीट को ज़ूम कैसे करते हैं, वर्कबुक सेव कैसे करते हैं। मैं हूं मीनल, your website learning से। आइए हम Excel के बेसिक्स सीखते हैं। सबसे ऊपर ये हमारा क्विक एक्सेस टूल बार होता है। क्युईक एक्सेस टूल बार के अंदर जो टूल हम बहुत बार या फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं उसे डाल सकते हैं। इस बटन पर क्लिक करें और नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, जैसे न्यू, ओपन, सेव। इनमें से जो भी ऑप्शन हमारा ज़्यादा यूज़ होता है उसे हम सेलेक्ट करके यहाँ पे अपने क्विक एक्सेस टूल बार में डाल सकते हैं। इससे ये होगा कि जब भी हमें इन टूल्स को यूज़ करना है तो हम डायरेक्टली यहीं से उन्हें यूज़ कर सकेंगे। तो जैसे मैं ऑप्शन सेव को क्विक एक्सेस टूल बार में ऊपर डालना चाहती हूँ तो मैं सेव पे जाऊंगी, सेव पे सेलेक्ट करके उसे क्लिक करूंगी तो आप देखिए इधर ये सेव का जो ऑप्शन है वो आ गया है। अब जब भी मुझे अपना वर्कबुक सेव करना होगा तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे जाके इस पे क्लिक करके अपना वर्कबुक सेव कर सकती हूँ। क्विक एक्सेस टूल बार के नीचे जो ये ऑप्शंस दिख रहे हैं इन्हें हम टैब्स कहते हैं। टैब्स के अंदर home, insert, page layout, formulas, data, review और व्यू आते हैं। हर टैब के अंदर कुछ ऑप्शंस होते हैं, जैसे होम टैब के अंदर फॉन्ट है, अलाइनमेंट है, नंबर है। इस पूरे एरिया को जो टैब के अंदर आता है, इस पूरे एरिया को हम रिबन कहते हैं। अगर हम किसी भी टैब पर डबल क्लिक करते हैं, जैसे मैं होम पर डबल क्लिक करती हूँ तो आप देखेंगे ये रिबन छुप जाएगा। और अगर मैं फिर से इस टैब पर डबल क्लिक करती हूँ तो ये रिबन वापस आ जाएगा। हमारे ये सारे ऑप्शंस वापस आ गए जो पहले हाइड हुए थे। डबल क्लिक के अलावा रिबन को हाइड करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन होता है, ये एरो। अगर हम इस पे क्लिक करते हैं तो आप देखिए हमारा रिबन चला गया है। अब अगर मैं फिर से अपने टैब पर होम पर डबल क्लिक करती हूँ तो हमारा ये रिबन आ गया है। कीबोर्ड से इसे करने का शॉर्टकट होता है। इस एरिया के नीचे ये जो टैब आपको दिख रहा है ये नेम बॉक्स होता है। इसमें हमारे सेल का एड्रेस लिखा होता है। जैसे अभी जो मेरा सेल है वो आई सिक्स है, मैं कहीं और क्लिक करती हूँ, किसी और सेल पे जाती हूँ तो इस सेल का एड्रेस आ गया ई फोर।
इसके साथ में हमारा दिया होता है फॉर्मूला बार। जब भी हम सेल में कोई फॉर्मूला लिखते हैं तो वो यहाँ पे फॉर्मूला बार में हमारा दिखता है। फॉर्मूला को अगर हमें एक्सपैंड करना है या फॉर्मूला को अगर हमें पूरा देखना है तो हम यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा ये पूरा का पूरा फॉर्मूला बार एक्सपैंड हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ऊपर जो ये अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए बी सी डी ई, ये हमारे कॉलम होते हैं और लेफ्ट में जो हमारे ये नंबर्स होते हैं वन टू थ्री फोर, ये हमारे रोज होते हैं। अगर हम किसी भी कॉलम हेडिंग या अल्फ़ाबेट पर क्लिक करते हैं तो हमारा पूरा का पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाता है। अगर हम किसी भी रो हेडिंग या नंबर पर क्लिक करते हैं तो हमारा पूरा रो सेलेक्ट हो जाता है। नीचे हमारी सारी शीट्स आती हैं। अगर हमें और शीट्स ऐड करनी है तो हम इधर प्लस के बटन पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे मैंने प्लस के बटन पे क्लिक किया तो आप देखिए ये शीट एट एक ऐड हो गई है। अगर हमें हमारी सारी शीट्स के नाम एक साथ देखने हैं तो हम इस बटन पर राइट क्लिक करेंगे और आप देखिए हमारी सारी शीट्स के हमारे पास नाम आ गए हैं। अब इसमें से हम किसी भी शीट पर जा सकते हैं। किसी और शीट पर जाने के लिए हम उस शीट पे जाके डबल क्लिक कर देंगे। तो देखिए मैं पार्ट फाइव वाली शीट पर आ गई हूँ। अब आगे हमारा यहाँ पे जूम का ऑप्शन है। आप देखिए यहाँ पे माइनस का साइन है, प्लस का साइन है और हंड्रेड परसेंट लिखा आ रहा है। हम इसमें प्लस पे क्लिक करते हैं तो आप देखिए सेल का जो साइज है वो बढ़ता जा रहा है और हम माइनस पे क्लिक करेंगे तो सेल का साइज जो है वो छोटा होता जाएगा। जूम ऑप्शन के ऊपर ही हमारी स्क्रॉल बार होती है। हम अगर इस पे दबाते हैं तो हमारी जो शीट है वो आगे बढ़ जाती है। जैसे देखिए मैंने इस पे दबाया तो हमारी शीट जो है वो आगे बढ़ रही है। और अगर मुझे फिर से पीछे जाना है शीट पे तो मैं इधर दबाऊंगी, तो इधर दबा के मैं अपनी शीट पे वापस पीछे जा सकती हूँ। राइट में एक और स्क्रॉल बार है ऊपर या नीचे जाने के लिए। मैं जब इधर दबाती हूँ तो आप देखिए मैं शीट में नीचे जा रही हूँ। और अगर मुझे वापस शीट पे ऊपर जाना है तो मैं इस बटन पे दबाऊंगी तो आप देखिए हम शीट में फिर से ऊपर चले गए हैं। यहाँ पे हमारा फाइल का नेम आता है। जैसे अभी मेरे फाइल का नेम आ रहा है बुक वन। जब जब हम फाइल का नेम चेंज करते हैं तब यहाँ पे फाइल का नेम चेंज हो जाता है। अब हम फाइल सेव करते हैं। फाइल सेव करने के लिए हम फाइल के ऑप्शन पे जाएंगे।
और यहाँ पे सेव एज पे क्लिक करेंगे। सेव एज पे क्लिक करने पे सबसे पहले हम लोकेशन चुनेंगे या फिर जगह चुनेंगे कहाँ पे हमारे को हमारा ये फाइल सेव करना है। तो मेरे को ये फाइल डेस्कटॉप पे सेव करना है, तो मैंने कंप्यूटर पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। अब एक डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आया है। इसके अंदर मैं अपना फाइल का नाम दे सकती हूँ। तो मेरे को जैसे अपना फाइल का नाम देना है Excel Basics, तो मैंने यहाँ पे अपना फाइल का नाम टाइप कर दिया है। फाइल नेम के नीचे एक ऑप्शन आता है सेव एज टाइप। ये हमारा एक्सटेंशन होता है कि हमें फाइल किस एक्सटेंशन में सेव करनी है। तो अगर हम चाहते हैं कि हम फाइल को पीडीएफ सेव करें तो हम यहाँ से पीडीएफ के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम अपने फाइल को टेक्स्ट फॉर्मेट में सेव करें तो हम टेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं। और ऐसे ही और भी बहुत सारे फॉर्मेट्स इसमें दिए हुए हैं। अभी के लिए हम एक्सेल वर्कबुक सेलेक्ट करेंगे और बाय डिफ़ॉल्ट भी हमारा एक्सेल वर्कबुक ही एक्सटेंशन सेलेक्टेड होता है। तो अब हम सेव पे क्लिक करेंगे और ये हमारा फाइल सेव हो गया है। और आप देखेंगे ऊपर हमारा जो फाइल का नेम है वो बुक वन से Excel Basics हो गया है। आज के लिए इतना ही। कमेंट करके बताइए आपने जो सीखा। अगर आपको कोई परेशानी आई हो तो वो भी बताइए, हम आपको उसका सोल्यूशन देंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।